Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं आप लोगों के लिए बेसन की बहुत टेस्टी सब्जी का रेसिपी लेकर आई हूँ। जी हाँ फ्रेंड्स, घर में जब कोई सब्जी ना हो तो आप इसे बना सकते हैं। देखिए हमारा बेसन का सब्जी कैसे बना है। Besan ki Sabji बनाने के लिए सबसे पहले हम मसालों की तैयारी करेंगे। मैं इधर आठ से दस लहसुन के कली, तीन छोटे साइज़ के प्याज ले लिया है, दो हरी मिर्च ले लिया है और एक बड़े साइज़ का टमाटर को इसे स्लाइसेस में काट लिया है। सबसे पहले हम कढ़ाई गैस पर चढ़ा देंगे, उसमें एक बड़े चम्मच जितना ऑयल डाल देंगे। ऑयल को हल्का गर्म होने देंगे। उसके बाद हरी मिर्च, प्याज, लहसुन को अच्छे से भूनेंगे। एक से दो मिनट अच्छे से चलाते हुए भून लेंगे। अभी हम टमाटर को भी ऐड कर लेंगे, अच्छे से फ्राई कर लेंगे मसालों को। अभी हम प्लेट में निकाल लेंगे। इसे ठंडा होने के बाद इसका पेस्ट बना लेंगे। अभी एक बाउल में हम एक कप जितना बेसन ले लेंगे। अभी हम इसमें एक चौथाई चम्मच जितना हल्दी पाउडर, एक चौथाई चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चौथाई चम्मच नमक और एक पिंच हींग ऐड कर लेंगे और सारे चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे चम्मच की मदद से। उसके बाद थोड़ा-थोड़ा पानी डालते हुए इसका एक गाढ़ा पेस्ट बनाएंगे, ना ज़्यादा पतला ना ज़्यादा सख्त। जैसे हम बूंदी के लिए बनाते हैं फ्रेंड्स, वैसे ही बनाना है हमें। अभी हमारा मसाला ठंडा हो चुका है, फ्राई करके जो रखे थे। अभी एक मिक्सी के जार में इसका बारीक पेस्ट बना लेंगे। देखिए फ्रेंड्स, मैंने बारीक पेस्ट बना लिया है। ये सब्जी बनाना बहुत ही आसान है, ये आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा फ्रेंड्स। अभी बचे हुए ऑयल में थोड़ा सा और तेल डाल देंगे। अभी थोड़ी सी जीरा और एक तेज़पत्ता डाल देंगे तड़के में। जीरा चटकते ही जो मसाला का पेस्ट हमने बना कर रखा था उसे डाल देंगे और अच्छे से ऑयल में भूनेंगे। जब तक हमारा मसाला लो फ्लेम पर भुनता है तब तक हम सूखे मसाले की तैयारी करेंगे। एक बाउल में हम दो फ्रेश, दो चम्मच फ्रेश दही ले लिया है। अभी हम इसमें हाफ टेबलस्पून हल्दी पाउडर, हाफ टेबलस्पून लाल मिर्च पाउडर, ये कश्मीरी रेड चिल्ली है, इससे कलर अच्छा आएगा, एक चम्मच धनिया पाउडर, जीरा पाउडर और गरम मसाला ऐड कर लेंगे। दही के साथ इन सारों मसालों को स्वाद अनुसार नमक भी ऐड कर लेंगे। अभी अच्छे से हम मसालों को दही के साथ मिला लेंगे। ज़रूरत पड़ेगा तो थोड़ा सा पानी भी ऐड करेंगे और अच्छे से मसाला को घोल बना लेंगे। अभी देखिए हमारा मसाला अच्छे से फ्राई हो चुका है, ऑयल ऊपर आ चुका है। इसी समय हम दही के साथ जो मसाला का पेस्ट बनाया था उसे हम ऐड कर लेंगे। इसे लगातार चलाते जाएंगे, बिना रुके अच्छे से चलाएंगे मसालों को एक से दो मिनट तक। फिर हम इसे ढक्कन लगा देंगे दो से तीन मिनट तक। दो से तीन मिनट बाद आप देख सकते हैं मसाला हमारा अच्छे से भुन चुका है, ऑयल ऊपर आ चुका है। अभी हम इसमें पानी ऐड करेंगे। मैं एक ग्लास जितना पानी ऐड कर रही हूँ, आपको जितना ग्रेवी रखना है आप उतना ग्रेवी रख सकते हैं। अभी मसालों को ढककर अच्छे से उबाल आने देंगे। जी हाँ फ्रेंड्स, ये बहुत ही अच्छा सब्जी बनता है, इसकी बहुत टेस्टी भी लगता है। देखिए पानी में अच्छे से उबाल आ चुका है। अभी हम फ्लेम को लो कर देंगे और जो हमने बेसन का गोल बनाया था इसे एक जालीदार करची के ऊपर डालेंगे ऐसे, और चम्मच की मदद से चारों तरफ घुमाते हुए जैसे हम बूंदी बनाते हैं फ्रेंड्स ऐसे ही डालना है हमें गरम पानी में। घबराने की कोई बात नहीं है, ये बिल्कुल मेल्ट नहीं होगा, अच्छे से बन जाएगा ये। ऐसे घुमाते हुए चारों तरफ डाल देंगे, छोटा-छोटा बूंदी का शेप में ये आ जाएगा। फ्रेंड्स ये सब्जी खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। आप चाहे रोटी, पराठा, चावल किसी के भी साथ खाएं। अभी हम बिल्कुल टच नहीं करेंगे, इसे ढक्कन लगाकर तीन से चार मिनट तक कुक करेंगे। उसके बाद हम इसे थोड़ा सा करची से चलाएंगे। देखिए फ्रेंड्स कैसे बन गया है हमारा बेसन का सब्जी। अगर आपको ग्रेवी ज़्यादा नहीं चाहिए तो आप थोड़ा सा और भी कम कर सकते हैं। बारीक कटा हुआ हरा धनिया डाल देंगे और हमारा सब्जी बेसन की रेडी हो चुकी है। देखिए फ्रेंड्स हमारा बेसन का सब्जी कैसे बना है। अगर मेरा रेसिपी आप सबको पसंद आता है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर कीजिएगा और जो चैनल पर नए हैं प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। जब भी घर में कोई सब्जी ना हो आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करें।